नमस्कार मैं सोनी ओचा आप देख रहे हैं और रोजगार शमता विक्सित करने के लिए कौशल विकास एक महत्वपुन कदम है एंटीपीची कौरबा परियोजना प्रभावित गाओं के नागरिकों के कौशल विकास और रोजगार शमता को बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास कर रही है उक्तवी चार विस्वरू बसू कारेकारी नितेशक एंटीपीची कौरबा ने प्रस्टिक्षन कारेकरम के उद्घारण समारों में व्यक्त किये वहीं NTPC कुर्बा ने सहायक मशीन ओपरेटर इंजेक्शन मोल्डिंग के लिए प्रक्षिक्षन प्रदान करने के लिए कौशल एवं तक्निकी सहायता केंद्र के साथ समझाता किया है वहीं इस कारिक्रम के तेह 40 युवा प्रक्षिक्षन से लभामिन्थ होएंगे तीन महीने तक चलने वाले इस प्रक्षिक्षन की समापती के पस्चात चात्रों के लिए सिपेट द्वारा प्लेस्मेंट के लिए भी सहायता प्रदान की जाएगी वहीं विस्वरू बसु कारेकरी निदेशक कोर्बा ने अपने वक्तव्य में युवाओं को बधाई देते हुए कहा कि यह पार्टिक्रम पर योजना प्रभावित गाओं और अन्यक करीबी गाओं के युवाओं के लिए नए रोजगार के अफसर प्रतान करेगा कौशल विकास और उजगार चमता को बढ़ाने के लिए एंटीपीसी कोर्बा द्वारा नीरंतर प्रयास किये जा रहे हैं श्रीप बसु ने कौशल विकास के छेत्रे में मिल रहे अफसरों पर युवाओं से बात की तता मिल रहे अफसरों का लाग उठाने के लिए छातरों को प्रयरीद भी किया उठगाडन सामारों में मनोज कुमार राजपूत केंदर प्रमुक सीपेट कोर्बा ने युवाओं को एंटीपीसी के प्रक्षिक्षन का भरपूरी उप्योक करने के लिए प्रयरीद किया मैं यहाँ एंटीपीसी में मसीन ओपरेटर एंडेशकन मोललिंग का कॉर्स कम्प्रिट करने आई हूँ यह कॉर्स त्री मन्स का है एंटीपीसी ने यह कॉर्स दिला कर सब छातरों के लिए बहुत ही अच्छा किया है मैं उन्हें बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी और जैसे तीन मंस कम्प्रिट हो जाते हैं तीन मंस कम्प्रिट होने के बाद हमारा प्लेसमेंट होता है उस प्लेसमेंट में सेलेक्शन के जाता है कौन चातर कहा जाएंगे उनमें प्लास्टिक प्रोड़क्ट बनाना सीखते हैं, जब यह प्लास्टिक प्रोड़क्ट बना लेते हैं, तब हम उनको इंडस्ट्री में प्लेस्मेंट दिलाते हैं, और यह अपना स्वयम का रोजगार भी करने के लिए कुशल हो जाते हैं, तो यहाँ पे दो अपोर्च कर्शेंस इंचेक्षण मोल्डिंग इस कुर्स में हमको प्लास्टिक के इस बारे में पुरा चिखाया जा रहे है इसे हमनों को अलग अलग कंपादी जैसे की टाटा मोटर्स से इन सब कमपणी में हमनों को जॉब मिलेगा इसलिए मैं इस कोर्स को कर रहा हूं और यह जो कोर्स है इसको NTPC द्वार करवाय जा रहा है